Hello everyone, welcome to HVS studies. तो दोस्तों आज हम अपनी इस वीडियो में Most Expected Repeated Questions की जो हमारी सीरीज़ रहेगी उसका एक पार्ट डिस्कस कर रहे हैं। इस पार्ट में टोटल 100 क्वेश्चंस होंगे जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट रहते हैं आपके एग्जाम्स के लिए, जो कि बार-बार एग्जाम्स में पूछे जाते हैं। तो अगर आपने पुराने पार्ट्स मिस कर दिए हैं तो उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। इसकी एक सेपरेट प्लेलिस्ट रहेगी, आप उसको देख सकते हैं 100 Most Expected Repeated Questions के नाम से, जो कि काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल रहेगी आपके सारे कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स के लिए। तो अगर आपको वीडियो पसंद आए, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं, देखते हैं पहला क्वेश्चन क्या है। तो हमारा पहला क्वेश्चन है, Dudhwa national park is located in which state of India. तो दुधवा नेशनल पार्क जो है इंडिया की कौन सी स्टेट में लोकेटेड है? तो हमारा आंसर हो जाएगा उत्तर प्रदेश। तो उत्तर प्रदेश जो स्टेट रहेगी वहाँ का सबसे इंपॉर्टेंट नेशनल पार्क रहता है जो कि एग्जाम्स में पूछा जाता है, जो कि रहेगा दुधवा नेशनल पार्क। तो उत्तर प्रदेश से आपको याद रखना है दुधवा नेशनल पार्क है उत्तर प्रदेश स्टेट में। 104 नेशनल पार्क रहेंगे जिसकी हमने सेपरेट वीडियो आपको चैनल पे मिल जाएगी। उसके बाद जो दो नेशनल पार्क्स और ऐड करे गए हैं आसाम में, वो भी आप ज़रूर ध्यान रखें। तो उससे तो वो जो नेशनल पार्क की वीडियो रहेगी आप उसको ज़रूर देख लें, उससे बाहर आपको नेशनल पार्क से क्वेश्चन नहीं मिलेगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, What is the SI unit of luminous intensity. तो ल्यूमिनस इंटेंसिटी की एसआई यूनिट क्या होती है? तो एसआई यूनिट भी एग्जाम्स में पूछी जाती है, तो हमारा आंसर हो जाएगा कैंडला। कैंडला जो होती है ये एसआई यूनिट होती है ल्यूमिनस इंटेंसिटी की। जितने भी टॉपिक रहेंगे हर एक टॉपिक की आपको सेपरेट वीडियो मिल जाएगी बिल्कुल डिटेल में चैनल पे, तो आप उसको देख सकते हैं। ऑल स्टैटिक gk टॉपिक के नाम से प्लेलिस्ट रहेगी। अगला क्वेश्चन देखते हैं, What is the name of the first satellite built by India. तो इंडिया के द्वारा जो पहली सैटेलाइट बनाई गई थी उसका क्या नाम था? तो हमारा आंसर हो जाएगा आर्यभट्ट। आर्यभट्ट जो है ये भारत की पहली सैटेलाइट थी, ये आपको ध्यान रखना है। 1969 में इसरो की फाउंडेशन करी गई थी और इसरो की ही ये पहली सैटेलाइट रहेगी जो कि एग्जाम्स में पूछी जाती है, और ये रशिया की मदद से इंडिया ने लॉन्च करी थी। अगला क्वेश्चन देखते हैं, William Roentgen is known for the discovery of. तो विलियम रॉन्टजन जो है इनको किस चीज़ की खोज के लिए जाना जाता है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, हर किसी को पता होगा। हमारा आंसर हो जाएगा एक्सरेज। एक्सरेज की डिस्कवरी के लिए जाना जाता है विलियम रॉन्टजन को। Asian Games in 2022 are going to held in. तो 2022 में एशियन गेम्स होने वाले हैं, वो कहाँ पे होंगे, उनको कौन सी कंट्री होस्ट करेगी? तो हमारा आंसर हो जाएगा चाइना। चाइना होस्ट करेगा एशियन गेम्स को 2022 के अंदर। बीजिंग जो कैपिटल है चाइना की, वहां पे होंगे। The Harappan civilization was around which river. तो हड़प्पन सिविलाइजेशन जो थी वो कौन सी रिवर के अराउंड थी? तो हमारा आंसर हो जाएगा रावी रिवर। हर किसी को पता होता है, एग्जाम में पूछा जाता है कि रावी रिवर के अराउंड हड़प्पन सिविलाइजेशन जो है ये थी, ये आपको पता होना चाहिए।
अब अगले क्वेश्चन पे बढ़ने से पहले हम आपको बता देते हैं 2000 क्वेश्चंस की हमारी एक ई बुक रहेगी जो कि आपको सिर्फ 99 रुपीज़ में प्रोवाइड कराई जा रही है। इस पर आपको फ्लैट 67% ऑफ दिया जा रहा है। इंपॉर्टेंट क्यों रहेगी? क्योंकि हर एक एग्जाम की हर एक शिफ्ट में आपको 7 से 8 क्वेश्चन इस ई बुक से मिलते हैं जो कि आपके एग्जाम के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट रहने वाली है। और इंपॉर्टेंट इसलिए भी रहती है, इसको 4 पार्ट में डिवाइड किया गया है। मिक्स क्वेश्चंस होते हैं, 500 साइंस क्वेश्चंस हैं, 500 स्टैटिक gk, 500 current affair रहेगा 2020 का। अगर आपको 2021 का जनवरी से जून तक का current affairs चाहिए तो उसके लिए एक सेपरेट ई बुक रहेगी। 500 बेसिक gk के क्वेश्चंस रहते हैं, तो टोटल 2000 क्वेश्चंस रहते हैं। अगर आप इंटरेस्टेड हो, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेगा, आप इसको ज़रूर एक बार ट्राई करके देखें। और अगर आपको कुछ इशू आता है डाउनलोडिंग में तो ये हमारी जीमेल आईडी है, आप इस पर डायरेक्टली मेल कर सकते हैं। तो चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं हमारा। Who is the author of the book the battle of belongings? तो दी बैटल ऑफ बिलोंगिंग्स जो बुक है ये किसके द्वारा लिखी गई? तो हमारा आंसर हो जाएगा शशि थरूर। शशि थरूर की एक इंपॉर्टेंट बुक रहेगी the battle of belongings. Gir national park is located in which state of India? Gir national park कहाँ पे है? तो गिर से हो जाता है गुजरात, गुजरात स्टेट में लोकेटेड है Gir national park. Tehri dam is located in which state of India? तो टेहरी डैम आपको ध्यान रखना है कि इंडिया का सबसे हाईएस्ट डैम कौन सा है, तो टेहरी डैम रहेगा। कहाँ पे लोकेटेड है? तो हमारा आंसर हो जाएगा उत्तराखंड। उत्तराखंड स्टेट में लोकेटेड है Tehri dam. World environment day is observed on. World environment day कौन सी डेट को ऑब्जर्व किया जाता है? तो हमारा आंसर हो जाएगा 5 जून। तो डेज के ऊपर एक क्वेश्चन आपको हर, ज़्यादातर हर शिफ्ट में देखने को मिलता है, तो डेज को आप अच्छी तरीके से तैयार करें। Who among the following was the first defence minister of India? Bharat के पहले डिफेंस मिनिस्टर कौन थे? रेलवे मिनिस्टर हो गए, डिफेंस मिनिस्टर हो गए, फॉरेन मिनिस्टर हो गए, एजुकेशन मिनिस्टर हो गए, तो पहले कौन थे? ये आपसे एग्जाम में अक्सर पूछे जाते हैं। तो पहले डिफेंस मिनिस्टर कौन थे इंडिया के? तो हमारा आंसर हो जाएगा बलदेव सिंह। बलदेव सिंह जो थे ये पहले डिफेंस मिनिस्टर हैं भारत के। The first person to conduct heart transplant in India is, तो पहले व्यक्ति कौन थे जिन्होंने हार्ट ट्रांसप्लांट किया था इंडिया में? तो हमारा आंसर हो जाएगा डॉक्टर वेणुगोपाल। तो पहले भारतीय रहेंगे जिनके द्वारा हार्ट ट्रांसप्लांट किया गया था। अगर आपसे क्वेश्चन पूछा जाए कि पहला हार्ट ट्रांसप्लांट किसके द्वारा किया गया था, तो आपका आंसर हो जाएगा doctor Christian Barnard. Doctor Christian Barnard जो है इनके द्वारा पहला हार्ट ट्रांसप्लांट किया गया था और पहले भारतीय जो रहेंगे वो रहेंगे Venugopal. Chandigarh was designed by, तो चंडीगढ़ जो सिटी है एक यूनियन टेरिटरी भी रहती है, इसको किसके द्वारा डिजाइन किया गया है? तो हमारा आंसर हो जाएगा ली कोर्बुसियर। ली कोर्बुसियर जो है इनके द्वारा डिजाइन किया गया है चंडीगढ़ को। और दिल्ली किसके द्वारा डिजाइन किया गया है? तो एडवर्ड लुटियंस के द्वारा।
The book letter from a father to daughter was written by, तो ये जो बुक है ये किसके द्वारा लिखी गई है? तो हमारा आंसर हो जाएगा जवाहरलाल नेहरू। जवाहरलाल नेहरू जो कि भारत के पहले प्रधानमंत्री थे, उनके द्वारा बुक लिखी गई है letter from a father to daughter. William Harvey is known for the discovery of, तो इस क्वेश्चन का आंसर तो मेरे हिसाब से ज़्यादातर हर एक व्यक्ति को पता होगा। हमारा आंसर क्या हो जाएगा? तो हमारा आंसर हो जाएगा सर्कुलेशन ऑफ ब्लड। तो विलियम हार्वे को सर्कुलेशन ऑफ ब्लड के लिए जाना जाता है। ये बेसिक क्वेश्चन रहता है, एग्जाम्स में रिपीट होता रहता है। What is the main component of biogas and natural gas? तो बायोगैस और जो नेचुरल गैस होती है उसमें जो मेन कंपोनेंट होता है, मेन जो चीज़ प्रेजेंट होती है वो क्या होती है? तो हमारा आंसर हो जाएगा मीथेन। मीथेन जो होता है कलरलेस ओडोलेस एक गैस होती है, तो ये प्रेजेंट होती है, मेन कंपोनेंट होता है ये बायोगैस का भी और नेचुरल गैस का भी। Who discovered the Harappan civilization? Harappan civilization किसके द्वारा डिस्कवर करी गई थी? तो हमारा आंसर हो जाएगा दयाराम साहनी। दयाराम साहनी जो है इनके द्वारा डिस्कवर करा गया था, खोज करी गई थी हड़प्पन सिविलाइजेशन की। हड़प्पन सिविलाइजेशन हो गया, इंडस वैली सिविलाइजेशन हो गया, उसकी सेपरेट वीडियो भी आपको चैनल पे मिल जाएगी। The famous Gayatri Mantra is taken from, तो आप सबको पता ही है गायत्री मंत्र जो है एक फेमस मंत्र रहता है, तो ये कहाँ से लिया गया है? तो हमारा आंसर हो जाएगा ऋग्वेद। ऋग्वेद से लिया गया है गायत्री मंत्र को। चार वेद होते हैं, ऋग्वेद, सामवेद, यजुर्वेद और अथर्ववेद। चार वेद होते हैं, उसमें जो ऋग्वेद रहेगा उससे गायत्री मंत्र को लिया गया है। The headquarter of World Anti Doping Agency is situated in, तो हम आपको काफ़ी टाइम से बताते आ रहे हैं कि जितनी भी इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशंस हैं उनका हेडक्वार्टर कहाँ पे है, उनके करंट टाइम में हेड कौन है और उनकी स्टैब्लिशमेंट कब हुई थी, ये आप ज़रूर ध्यान रखें। इसकी एक सेपरेट मोस्ट इंपॉर्टेंट बिल्कुल डिटेल्ड वीडियो आपको चैनल पे हमने कुछ दिन पहले ही प्रोवाइड कराई है, तो आप उसको देख सकते हैं। तो वर्ल्ड एंटी डोपिंग एजेंसी जो है उसका हेडक्वार्टर कहाँ पे है? तो हमारा आंसर हो जाएगा मॉन्ट्रियल कनाडा। तो मॉन्ट्रियल जो जगह है कनाडा में, वहाँ पे हेडक्वार्टर है वर्ल्ड एंटी डोपिंग एजेंसी का। और आपको ये भी ध्यान रखना है कि कनाडा जो है इसकी सबसे बड़ी कोस्टल लाइन है। अगर आपसे कंट्री पूछी जाए तो कनाडा की सबसे बड़ी कोस्टल लाइन है, और अगर आपसे स्टेट की बात करी जाए इंडिया की तो गुजरात स्टेट रहेगी जिसकी सबसे बड़ी कोस्टल लाइन है। अगला क्वेश्चन देखते हैं हमारा, Who is the vice chairman of NITI Aayog? तो नीति आयोग 2015 में स्टैब्लिश करी गई थी, उसके चेयरमैन कौन होते हैं? तो करंट टाइम में जो प्रधानमंत्री रहेंगे वो चेयरमैन होंगे नीति आयोग के। मोदी गवर्नमेंट के द्वारा ही इसको स्टार्ट किया गया था 2015 में। इससे पहले इसको प्लानिंग कमीशन के नाम से जाना जाता था। प्लानिंग कमीशन को अब बदल दिया गया है नीति आयोग के रूप में। तो इसके वाइस चेयरमैन कौन है? तो हमारा आंसर हो जाएगा राजीव कुमार। राजीव कुमार जो है ये करंट टाइम में वाइस चेयरमैन है नीति आयोग के।
Bedra Vesha is a popular folk dance of which state? तो बेद्रवेशा जो है ये कौन सी स्टेट का एक पॉपुलर फोक डांस है? फोक डांसेस की सेपरेट वीडियो चैनल पे मिल जाएगी, एग्जाम्स में काफ़ी ज़्यादा पूछे जाते हैं। तो हमारा आंसर हो जाएगा कर्नाटका। कर्नाटका जो स्टेट रहेगी वहाँ का एक इंपॉर्टेंट पॉपुलर फोक डांस रहता है जो कि रहेगा Bedra Vesha. Which instrument is use to measure wind speed? तो विंड जो होती है, हवा जो होती है, उसकी जो स्पीड होती है उसको नापने के लिए किस इंस्ट्रूमेंट का यूज किया जाता है? तो हमारा आंसर हो जाएगा एनीमोमीटर। एनीमोमीटर जो होता है ये विंड स्पीड को नापने के लिए यूज किया जाता है। Beri beri is caused by the deficiency of which vitamin? तो बेरी बेरी जो बीमारी होती है किस चीज़ की कमी की वजह से होती है? तो बेरी बेरी आपको पता होगा, हमने काफ़ी बार बताया है, इसकी ट्रिक हो जाती है बी से बेरी, बी से विटामिन बी। तो विटामिन बी वन जो होता है इसकी कमी की वजह से बेरी बेरी बीमारी होती है। Which of the following rays has minimum frequency? तो कौन सी रेज होती हैं जिनकी सबसे कम फ्रीक्वेंसी होती है? तो हमारा आंसर हो जाएगा रेडियो वेव्स। रेडियो वेव्स की सबसे कम फ्रीक्वेंसी होती है। और वेवलेंथ किसकी सबसे ज़्यादा होती है? तो रेडियो वेव्स की वेवलेंथ सबसे ज़्यादा होती है। जो फ्रीक्वेंसी होती है और जो वेवलेंथ होती है ये इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होती है। तो जिसकी सबसे कम फ्रीक्वेंसी होगी उसकी सबसे ज़्यादा वेवलेंथ होगी। What is the chemical name of washing soda? तो वॉशिंग सोडा का केमिकल नेम क्या होता है? तो ये जितने भी होते हैं केमिकल नेम और केमिकल फॉर्मूला, इसकी आपको सेपरेट वीडियो चैनल पे ऑलरेडी मिल जाएगी। तो हमारा आंसर हो जाएगा सोडियम कार्बोनेट। सोडियम कार्बोनेट जो होता है ये केमिकल नेम होता है वॉशिंग सोडा का। Who is the author of the book We Are Displaced? We Are Displaced जो बुक है ये किसके द्वारा लिखी गई है? तो हमारा आंसर हो जाएगा मलाला यूसुफजई। मलाला यूसुफजई जो है एक पाकिस्तानी रहेंगी, इनके द्वारा बुक लिखी गई है जिसका टाइटल रहेगा वी आर डिस्प्लेस्ड। इंपॉर्टेंट क्यों रहती हैं? क्योंकि मलाला यूसुफजई जो है ये एक कार्यकर्ता रहेंगी और इनको नोबेल पीस प्राइज से भी सम्मानित किया जा चुका है। 2014 में इनको नोबेल पीस प्राइज मिल चुका है, इसलिए मोस्ट इंपॉर्टेंट रहती हैं। इनको और भी काफ़ी सारे इंटरनेशनल अवार्ड्स होते हैं जिनसे इनको सम्मानित किया जा चुका है, इसलिए आप इनको ध्यान रखें कि वी आर डिस्प्लेस्ड जो बुक है ये लिखी गई है मलाला यूसुफजई के द्वारा। Dash is also known as Punjab Kesari. तो पंजाब केसरी के नाम से किसको जाना जाता है? तो आपको पता होगा हमारा आंसर है लाला लाजपत राय। लाला लाजपत राय को पंजाब केसरी के नाम से भी जाना जाता है। दादा दादा भाई नौरोजी को grand old man of India बोला जाता था। महात्मा गांधी को फादर ऑफ द नेशन बोला जाता है और लाल बहादुर शास्त्री जो रहेंगे इनको मैन ऑफ पीस के नाम से भी जाना जाता है। तो ये निकनेम्स होते हैं जो हमारे फॉर्मल लीडर्स रहेंगे, उनके जो निकनेम्स हैं वो आप ज़रूर ध्यान रखें।
Who among the following is the first lieutenant governor of Ladakh? तो लद्दाख के पहले लेफ्टिनेंट गवर्नर कौन थे? तो आपको पता होगा आर के माथुर जो थे ये पहले लेफ्टिनेंट गवर्नर चुने गए थे लद्दाख यूनियन टेरिटरी के। जैसे ही लद्दाख यूनियन टेरिटरी हुआ था, लद्दाख और जम्मू कश्मीर अलग अलग हो गए थे, यूनियन टेरिटरी के रूप में बन गए थे, तो आर के माथुर को पहला लेफ्टिनेंट गवर्नर चुना गया था लद्दाख का। What is the symbol of lead? Lead का सिंबल क्या होता है? तो आपको पता होगा हमारा आंसर हो जाएगा पीबी। पीबी जो होता है सिंबल होता है लेड का। इसमें काफी सारे लोग जो होते हैं वो एली पे टिक कर जाते हैं। एली जो होता है वो सिंबल नहीं होता, पीबी जो होता है सिंबल होता है जो कि मैच नहीं करते। अगर कोई आपको दिया गया है और उससे मैच नहीं हो पा रहा ऑप्शन, तो इस टाइप के जो सिंबल्स होते हैं वो एग्जाम्स में ज़्यादा पूछे जाते हैं। तो पीबी जो होता है ये लेड का सिंबल होता है। ISRO was established in which year? तो ये हमने स्टार्टिंग में ही आपको बता दिया था, जो हमने अभी पीछे पहली सैटेलाइट का क्वेश्चन डिस्कस करा था, हमारा आंसर हो जाएगा 1969। 1969 में इसरो को एस्टेब्लिश किया गया था विक्रम साराभाई के द्वारा। The book Satyarth Prakash was written by, Satyarth Prakash जो बुक है ये किसने लिखी है? तो हमारा आंसर हो जाएगा दयानंद सरस्वती। दयानंद सरस्वती जो है उनके द्वारा बुक को लिखा गया है, जिसका टाइटल रहेगा Satyarth Prakash. During the rule of Tipu Sultan which was the capital city of his state? तो जो राजा थे, जो महाराजा होते हैं, उस टाइम पे उनकी कैपिटल क्या होती है? तो इस टाइप के क्वेश्चंस भी एग्जाम में देखने को मिलते हैं। तो टीपू सुल्तान जब शासन कर रहे थे उस टाइम पे उनकी कैपिटल क्या थी? तो हमारा आंसर हो जाएगा श्रीरंगापट्टनम। श्रीरंगापट्टनम जो है ये कैपिटल थी टीपू सुल्तान की उनके शासन के टाइम में। Which of the following is also known as laughing gas? तो लाफिंग गैस के नाम से कौन सी गैस को जाना जाता है? तो आप सबने देखा होगा मूवीज में कि गैस जो होती है जिसकी वजह से लाफ्टर निकलता है, तो वो गैस जो होती है उसको किस नाम से जाना जाता है, वो कौन सी गैस होती है? तो हमारा आंसर हो जाएगा नाइट्रस ऑक्साइड। तो नाइट्रस ऑक्साइड वो गैस होती है जिसको कि लाफिंग गैस के नाम से जाना जाता है। एक लाफ्टर के लिए इस गैस को यूज किया जाता है, तो ये रहेगी nitrous oxide. Who was the Prime Minister of the country during the war with Pakistan in 1965? तो पाकिस्तान के साथ हमने चार युद्ध लड़े हैं और चाइना के साथ हमने एक युद्ध लड़ा है। 1962 में हमने चाइना के साथ लड़ा था। अब अगर 1965 की बात करी जाए तो पाकिस्तान के साथ हमने 1965 में एक वॉर लड़ा था। तो उस टाइम पे 1965 में प्राइम मिनिस्टर कौन थे? तो आपको पता है 1965 ईयर दे दिया अगर आपको, तो उससे आप डायरेक्टली अनुमान लगा सकते हैं कि प्राइम मिनिस्टर कौन थे उस टाइम पे। तो हमारा आंसर हो जाएगा लाल बहादुर शास्त्री। लाल बहादुर शास्त्री जो थे 1965 में प्राइम मिनिस्टर थे इंडिया के, और 1966 में उनकी डेथ हो गई थी। तो इस तरीके से आप याद रख सकते हैं कि 1966 में डेथ हुई थी, 1965 में प्राइम मिनिस्टर थे लाल बहादुर शास्त्री। अगला क्वेश्चन देखते हैं।
Dash is also known as iron man of India. तो आयरन मैन ऑफ इंडिया किसको जाना जाता है? तो हमारा आंसर हो जाएगा सरदार पटेल। तो सरदार वल्लभ भाई पटेल को जाना जाता है आयरन मैन ऑफ इंडिया के नाम से। Who gave the slogan give me blood I will give you freedom? तो तुम मुझे खून दो मैं तुम्हें आज़ादी दूंगा, ये जो स्लोगन था, ये जो नारा था, ये किसके द्वारा दिया गया था? तो हमारा आंसर हो जाएगा सुभाष चंद्र बोस। सुभाष चंद्र बोस ने ये नारा दिया था give me blood I will give you freedom. Who was the president of Indian National Congress at the time of partition? तो फिर इंडियन नेशनल कांग्रेस से आपसे क्वेश्चन पूछ लिया गया कि इंडियन नेशनल कांग्रेस के जितने भी प्रेसिडेंट रहेंगे उनके ईयर आपको जरूर ध्यान रखने हैं। एग्जाम्स में मोस्ट इंपॉर्टेंट रहता है, एक क्वेश्चन जरूर पूछा जाता है। तो इंडियन नेशनल कांग्रेस के प्रेसिडेंट कौन थे पार्टीशन के टाइम में? पार्टीशन कब हुआ? 1947 में। तो 1947 में आईएनसी के प्रेसिडेंट कौन थे? 1947 से आपको ध्यान होगा जेबी कृपलानी। जेबी कृपलानी जो थे ये 1947 में प्रेसिडेंट थे इंडियन नेशनल कांग्रेस के। इंडियन नेशनल कांग्रेस को स्टैब्लिश किया गया था 1885 में, जो कि इंडिया की ओल्डेस्ट पार्टी रहेगी। आपसे क्वेश्चन पूछा जाता है कि इंडिया की ओल्डेस्ट पार्टी कौन सी है, तो वो रहेगी इंडियन नेशनल कांग्रेस। 1885 में स्टैब्लिश करी गई थी ए ओ ह्यूम के द्वारा। पहले कौन थे प्रेसिडेंट? तो वो रहेंगे उमेश चंद्र बनर्जी। अगला क्वेश्चन देखते हैं हमारा, कोलेरा इज कोज्ड बाय। तो कोलेरा जो बीमारी होती है किस कारण की वजह से होती है? तो हमारा आंसर हो जाएगा बैक्टीरिया। तो एक बैक्टीरियल बीमारी होती है cholera. What is the capital of Finland? Neighbouring countries हो गई हमारी, मेंबर कंट्रीज हो गई, अलाई कंट्रीज हो गई, उनकी कैपिटल क्या है, उनके करंट टाइम में कैपिटल क्या है? तो आपका आंसर, तो आपको वो ध्यान रखना होता है, एक सेपरेट वीडियो भी मिल जाएगी। तो हमारा आंसर हो जाएगा हेलसिंकी। हेलसिंकी जो है ये कैपिटल है फिनलैंड कंट्री की। Which instrument is use to measure high temperature? तो बहुत ज़्यादा वेरी हाई टेम्परेचर के लिए, बहुत ज़्यादा हाई टेम्परेचर जो होता है उसके लिए किस इंस्ट्रूमेंट का यूज़ किया जाता है? तो हमारा आंसर हो जाएगा पायरोमीटर। पायरोमीटर जो होता है एक इंस्ट्रूमेंट होता है जिसकी मदद से हम हाई टेम्परेचर को नापते हैं। अगर नॉर्मल टेम्परेचर नापना हो तो उसके लिए किस चीज़ का यूज़ किया जाता है? तो उसके लिए थर्मामीटर का यूज़ किया जाता है। और अगर वेरी लो टेम्परेचर, काफ़ी ज़्यादा कम टेम्परेचर को नापना हो तो उसके लिए किस चीज़ का यूज़ किया जाता है? तो उसके लिए क्रायोमीटर का यूज़ किया जाता है। तो ये तीन होते हैं, पायरोमीटर, थर्मोमीटर और cryometer. The idea of concurrent list in Indian constitution is taken from. तो एक होती है यूनियन लिस्ट, एक होती है स्टेट लिस्ट और एक होती है कॉन्करेंट लिस्ट। तो तीसरी जो होती है कॉन्करेंट लिस्ट, उसका जो आइडिया है वो हमने कौन सी कंट्री के कॉन्स्टिट्यूशन से लिया है? तो हमारा आंसर हो जाएगा ऑस्ट्रेलिया। ऑस्ट्रेलिया के कॉन्स्टिट्यूशन से लिया गया है कॉन्करेंट लिस्ट को।
Flamingo festival is organised in which state of India? तो फ्लेमिंगो फेस्टिवल जो होता है कौन सी स्टेट में इंडिया की सेलिब्रेट किया जाता है? तो हमारा आंसर हो जाएगा आंध्र प्रदेश। आंध्र प्रदेश जो स्टेट रहेगी वहां पे सेलिब्रेट किया जाता है फ्लेमिंगो फेस्टिवल को। The Manas wildlife sanctuary is in which state of India? तो मानस वाइल्ड लाइफ सेंचुरी जो है ये इंडिया की कौन सी स्टेट में है? तो हमारा आंसर हो जाएगा आसाम। तो आसाम जो स्टेट रहेगी वहां पे लोकेटेड है Manas wildlife sanctuary. Sarojini Naidu was the president of which Congress session? तो फिर इंडियन नेशनल कांग्रेस की बात आ गई है तो सरोजनी नायडू जो थी ये पहली महिला गवर्नर थी कौन सी स्टेट की? उत्तर प्रदेश की, और इंडिया की भी पहली महिला गवर्नर थी। तो ये प्रेसिडेंट रही थी इंडियन नेशनल कांग्रेस की कौन से सेशन में? तो हमारा आंसर हो जाएगा 1925 कानपुर सेशन। तो कानपुर सेशन जो है 1925 का, उसमें प्रेसिडेंट थी सरोजनी नायडू। इससे अगर एक साल पहले की बात करी जाए, 1924 की बात करी जाए बेलगांव सेशन की, तो सबसे ज़्यादा एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाता है इंडियन नेशनल कांग्रेस से, वो कौन सा क्वेश्चन है? तो वो यही क्वेश्चन है 1924 में बेलगांव सेशन में प्रेसिडेंट कौन था? तो आपका आंसर हो जाएगा महात्मा गांधी। महात्मा गांधी ने 1924 का बेलगांव सेशन को प्रेसाइड किया था। Who was the twenty fourth Jain Tirthankar? तो 24वें जैन तीर्थंकर कौन है? तो हमारा आंसर हो जाएगा महावीर। महावीर जो थे ये 24वें जैन तीर्थंकर हैं। Sky appears blue due to, तो, तो जो हमारा आसमान होता है वो हमको ब्लू कलर का क्यों दिखता है? तो वो किस कारण की वजह से दिखता है? तो वो स्कैटरिंग की वजह से हमको जो स्काई है, जो हमारा आसमान है, वो नीले कलर का दिखता है। Which instrument is use to measure humidity? तो ह्यूमिडिटी को नापने के लिए किस इंस्ट्रूमेंट का यूज किया जाता है? तो हमारा आंसर हो जाएगा हाइग्रोमीटर। हाइग्रोमीटर एक इंस्ट्रूमेंट होता है जिसकी मदद से हम ह्यूमिडिटी को नापते हैं। हाइड्रोमीटर और हाइग्रोमीटर इन दोनों में काफी ज्यादा कंफ्यूजन हो जाता है, तो ये आप ध्यान रखें कि हाइग्रोमीटर होता है ह्यूमिडिटी के लिए। Allahabad pillar inscription give a detailed account of the reign of which king? तो इलाहाबाद पिलर इंस्क्रिप्शन जो है इसमें किस राजा के बारे में लिखा गया है? तो हमारा आंसर हो जाएगा समुद्रगुप्त। तो समुद्रगुप्त के बारे में लिखा गया है इलाहाबाद पिलर इंस्क्रिप्शंस पे। The last Mauryan ruler to be killed by Pushyamitra Shunga was. तो शुंग डायनेस्टी की नींव रखी गई थी पुष्यमित्र शुंग के द्वारा। इन्होंने कौन सा मौर्यन रूलर है जिसको मारा था जो कि लास्ट मौर्यन रूलर था? तो हमारा आंसर हो जाएगा बृहद्रथ। बृहद्रथ जो था ये लास्ट मौर्यन रूलर था जिसको मार दिया गया था पुष्यमित्र शुंग के द्वारा, और इसी के साथ मौर्यन एम्पायर खत्म हो गया था और शुंग जो डायनेस्टी थी वो स्टार्ट हो गई थी। Sanitation is more important than independence, who said this? तो सैनिटेशन जो होती है वो ज़्यादा इंपॉर्टेंट है इंडिपेंडेंस से, ये किसके द्वारा कहा गया था? तो हमारा आंसर हो जाएगा महात्मा गांधी। महात्मा गांधी के द्वारा कहा गया था कि जो सैनिटेशन होती है वो ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती है इंडिपेंडेंस से।
Where is the headquarter of New Development Bank located? तो न्यू डेवलपमेंट बैंक जो है उसका हेडक्वार्टर कहाँ पे लोकेटेड है? तो हमारा आंसर हो जाएगा शंघाई। तो शंघाई जो जगह है चाइना में, वहां पे हेडक्वार्टर है न्यू डेवलपमेंट बैंक का। When did the second battle of Panipat happened? तो सेकंड बैटल ऑफ पानीपत कब लड़ी गई थी? तो हमारा आंसर हो जाएगा 5 नवंबर 1556। 5 नवंबर 1556 को सेकंड बैटल लड़ी गई थी। फर्स्ट बैटल लड़ी गई थी 21 अप्रैल 1526 में और थर्ड बैटल लड़ी गई थी 14 जनवरी 1761 में। तीन बैटल होती हैं पानीपत की और तीनों ही एग्जाम्स में मोस्ट इंपॉर्टेंट रहती हैं, पूछी जाती हैं। Sabarimala temple is located in which state of India? Sabarimala temple कहाँ पे है? तो हमारा आंसर हो जाएगा केरला। केरला स्टेट में लोकेटेड है Sabarimala temple. Summer Olympic game 2024 are going to held in. Summer Olympic साथ ही साथ विंटर ओलंपिक और जितने भी रहेंगे 2028 तक की जितने भी अभी तक रिलीज करे गए हैं वो सब कहाँ पे होने वाले हैं? तो ये आपको पता होना चाहिए। हमारा आंसर हो जाएगा फ्रांस। तो फ्रांस होस्ट करेगा समर ओलंपिक गेम्स को 2024 में। What is the full form of ALU? Computer related full form सब याद रखनी है आपको। तो ALU की फुल फॉर्म क्या होती है? तो हमारा आंसर हो जाएगा arithmetic logic unit. Arithmetic logic unit जो होती है ये फुल फॉर्म होती है ALU की। Who is the head of department of atomic energy of India? तो डिपार्टमेंट जो है एटॉमिक एनर्जी का उसको हेड कौन करता है, उसका हेड कौन है? तो हमारा आंसर हो जाएगा नरेंद्र मोदी। तो प्रधानमंत्री जो होते हैं वो हेड होते हैं एटॉमिक एनर्जी डिपार्टमेंट के। Where is the mosque Adhai Din ka Jhopda located? तो अदाई दिन का झोपड़ा जो मॉस्क है ये कहाँ पे लोकेटेड है? तो आपको पता होगा कि राजस्थान में लोकेटेड है, लेकिन कौन सी सिटी रहेगी? तो हमारा आंसर हो जाएगा अजमेर। अजमेर में लोकेटेड है अदाई दिन का झोपड़ा। What among the what among has the scientific name Solanum tuberosum? तो सोलनम ट्यूबरोसम जो होता है ये किस चीज का साइंटिफिक नेम होता है? तो हमारा आंसर हो जाएगा पटैटो। पटैटो जो होता है उसका साइंटिफिक नेम होता है Solanum tuberosum. Which scientist discovered the radioactive element radium? तो रेडियम जो होता है एक रेडियो एक्टिव एलिमेंट होता है, इसकी खोज किसके द्वारा करी गई थी? तो हमारा आंसर हो जाएगा मैरी क्यूरी। तो क्यूरी सिस्टर्स जो हैं, मैरी क्यूरी और पेरी क्यूरी दोनों सिस्टर्स रहेंगी, इनके द्वारा खोज करी गई थी रेडियम की, जो कि एक रेडियो एक्टिव एलिमेंट होता है। The headquarter of International Atomic Energy Agency is located in. तो IAEA International Atomic Energy Agency headquarter कहाँ पे है? तो हमारा आंसर हो जाएगा वियना। वियना ऑस्ट्रिया में हेडक्वार्टर है इंटरनेशनल एटॉमिक एनर्जी एजेंसी का।
Narinder Singh Kapany is awarded which of the following award in 2021? तो नरिंदर सिंह कपानी जो है इनको कौन से अवार्ड से सम्मानित किया गया है 2021 में? तो हमारा आंसर हो जाएगा पद्म विभूषण। तो इंडिया का सेकंड हाईएस्ट सिविलियन ऑनर रहता है, इसलिए मोस्ट इंपॉर्टेंट रहेगा। तो पद्म विभूषण अवार्ड से सम्मानित किया गया है 2021 में नरिंदर सिंह कपानी को। तो ये आप जरूर ध्यान रखें, 7 लोग रहेंगे जिनको पद्म विभूषण दिया गया है 2021 में। पद्म भूषण की अगर बात करी जाए तो 10 लोगों को दिया गया है। तो ये आप दोनों जो 17 के 17 नाम रहेंगे इनको बिल्कुल आपके टिप्स पे होने चाहिए कि किन किन लोगों को कौन कौन से अवार्ड्स दिए गए हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं, What is the full form of H T T P? H T T P की फुल फॉर्म क्या होती है? बेसिक क्वेश्चन है हमारा, आंसर हो जाएगा हाइपर टेक्स्ट ट्रांसफर प्रोटोकॉल। अगर एच टी एम एल की बात करी जाए तो तो हाइपर टेक्स्ट मार्कअप लैंग्वेज। तो इन दोनों की फुल फॉर्म्स इजी रहती है, लेकिन एग्जाम्स में फिर भी पूछी जाती है। When was Swaraj demanded for the first time? तो स्वराज की जो मांग रखी गई थी सबसे पहले वो कब रखी गई थी? तो आपको ईयर ही बताना है। तो हमारा आंसर हो जाएगा 1906। तो 1906 में स्वराज की मांग रखी गई थी सबसे पहली बार। Who is the secretary general of UN? United Nation Organisation जो है उसके सेक्रेटरी जनरल कौन है? तो हमारा आंसर हो जाएगा एंटोनियो गुटरेस। एंटोनियो गुटरेस जो है ये करंट टाइम में सेक्रेटरी जनरल है यूनाइटेड नेशंस ऑर्गेनाइजेशन के। Who is the first Indian woman to get the Bharat Ratna? पहली भारतीय महिला कौन है जिनको भारत रत्न इंडिया का हाईएस्ट ऑनर दिया गया है? तो हमारा आंसर हो जाएगा इंदिरा गांधी। इंदिरा गांधी जो है ये पहली प्राइम, पहली महिला प्राइम मिनिस्टर भी रहेंगी इंडिया की, पहली महिला रहेंगी जिनको भारत रत्न अवार्ड दिया गया था। तो ये आप ध्यान रखें। Which of the following was the first electronic computer? तो पहला इलेक्ट्रॉनिक कंप्यूटर कौन सा था? तो आपको पता होगा एनिएक जो था ये पहला इलेक्ट्रॉनिक कंप्यूटर था। Who was the writer of the book Geet Govind? Geet Govind जो बुक है ये किसके द्वारा लिखी गई है? तो हमारा आंसर हो जाएगा जयदेव। जयदेव जो है इनके द्वारा बुक लिखी गई है जिसका टाइटल रहेगा Geet Govind. Government of India announced demonetisation on. तो डीमोनेटाइजेशन की जो अनाउंसमेंट करी गई थी गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के द्वारा या फिर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के द्वारा, तो 8 बजे रात को 8 पीएम पे इस अनाउंसमेंट को किया गया था। तो ये किसके द्वारा, तो ये कब करी गई थी? तो आपको डेट बतानी है। तो हमारा आंसर हो जाएगा 8 नवंबर 2016। तो 8 नवंबर को 8 बजे रात में 2016 में अनाउंसमेंट करी गई थी डीमोनेटाइजेशन की, कि इस दिन से 1000 और 500 के जो नोट हैं वो बंद हो जाएंगे इंडिया के अंदर। तो ये एक अनाउंसमेंट थी, इंपॉर्टेंट रहती है, 8 नवंबर 2016 को करी गई थी। Beti Bachao Beti Padhao was launched in which year? Beti Bachao Beti Padhao कब लॉन्च करा गया था? तो हमारा आंसर हो जाएगा 2015। इस स्कीम को लॉन्च किया गया था 2015 में।
Ramvilas Paswan is awarded which award? तो रामविलास पासवान जिनका पीछे निधन हो गया था, तो इनको कौन से अवार्ड से सम्मानित किया गया है? तो हमारा आंसर हो जाएगा पद्म भूषण। तो थर्ड हाईएस्ट ऑनर रहता है इंडिया का, सिविलियन ऑनर रहता है पद्म भूषण, उससे सम्मानित किया गया है रामविलास पासवान को। Gandhi Irwin pact was signed on, Gandhi Irwin pact कब साइन किया गया था? तो ईयर आपको पता होगा 1931। तो आपका आंसर हो जाएगा 5 मार्च 1931। 5 मार्च 1931 को साइन किया गया था गांधी इरविन पैक्ट को। Who were the leaders of the Khilafat movement? Khilafat movement कब स्टार्ट किया गया था? तो 1919, ईयर याद रखना है 1919 रहेगा खिलाफत मूवमेंट का ईयर। इसके लीडर कौन थे? तो आपका आंसर हो जाएगा ऑल ऑफ द अबव। तो शौकत अली और मौलाना अली, जिनको कि अली ब्रदर्स के नाम से भी जाना जाता है, तो आपको ऑप्शंस में अली ब्रदर्स भी मिल सकता है। तो शौकत अली और मौलाना अली ये दोनों भाई रहेंगे। इनके अलावा हकीम अजमल खान और अबुल कलाम आज़ाद, ये चार लोग थे जिनके जो कि लीडर रहेंगे खिलाफत मूवमेंट के। Jallianwala Bagh Rowlatt Act Khilafat movement started in which year? तो अभी हमने पीछे खिलाफत मूवमेंट डिस्कस कर लिया, तो इससे आपको आंसर पता चल जाएगा। लेकिन आपको ये तीनों चीज़ें होती हैं, जलियांवाला बाग मैस्कर कब हुआ था, रॉलेट एक्ट कब लाया गया था और खिलाफत मूवमेंट कब स्टार्ट किया गया था। ये तीनों चीज़ें आपको एक ही साथ याद रखनी है, क्योंकि इनके तीनों के ईयर जो रहेंगे वो एक ही ईयर हैं। तो आपका आंसर हो जाएगा 1919। 1919 में जलियांवाला बाग मैस्कर हुआ था, रोलेट एक्ट पास किया गया था, लाया गया था 1919 में, खिलाफत मूवमेंट स्टार्ट हुआ था 1919 में। तो तीनों ही 1919 में स्टार्ट हुए थे। Who is known as the father of blood circulation? Blood circulation का फादर किसको कहा जाता है? तो हमारा आंसर हो जाएगा विलियम हार्वे। तो सर्कुलेशन ऑफ ब्लड या फिर ब्लड सर्कुलेशन का फादर विलियम हार्वे को कहा जाता है। ये क्वेश्चन रिपीट हो गया, पीछे ही हमने इस क्वेश्चन को डिस्कस किया था। What is the full form of PPF? तो पीपीएफ का अकाउंट होता है बैंक्स में, उसकी फुल फॉर्म क्या होती है? तो हमारा आंसर हो जाएगा public provident fund. Public provident fund जो होती है ये फुल फॉर्म होती है पीपीएफ की। Make in India scheme was launched in which year? तो मेक इन इंडिया स्कीम को कौन से साल में लॉन्च किया गया था? तो हमारा आंसर हो जाएगा 2014। 2014 में मेक इन इंडिया स्कीम को लॉन्च किया गया था। जितनी भी स्कीम्स रहेंगी गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की, खास तौर से जो मोस्ट इंपॉर्टेंट स्कीम्स हैं जो कि अभी काफ़ी ज़्यादा चर्चा में चल रही हैं, उनके ईयर आपको ध्यान रखने हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं। Name of Imperial Bank of India was change to SBI in which year? तो इंपीरियल बैंक ऑफ इंडिया जो है उसका नाम बदलकर कर दिया गया है स्टेट बैंक ऑफ इंडिया। तो ये कौन से साल में किया गया था? तो हमारा आंसर हो जाएगा 1955। 1955 में इंपीरियल बैंक ऑफ इंडिया का नाम बदलकर कर दिया गया था State Bank of India.
National voters day is observed on, तो नेशनल वोटर्स डे को कौन सी डेट को ऑब्जर्व किया जाता है? तो हमारा आंसर हो जाएगा 25 जनवरी। हर साल 25 जनवरी को नेशनल वोटर्स डे के रूप में मनाया जाता है। Who is the sixteenth Lok Sabha speaker of India? अब जिनको नंबर नहीं पता होगा कि सोलहवें नंबर के कौन है, जिस जो कि सिर्फ ये देखेंगे कि लोकसभा स्पीकर कौन है, तो वो टिक कर आएंगे ओम बिरला पे। लेकिन आपको ये पता होना चाहिए कि ओम बिरला जो है वो सेवनटीन्थ नंबर के लोकसभा स्पीकर हैं और यहाँ पे सिक्सटीन्थ पूछा गया है, तो सिक्सटीन्थ लोकसभा स्पीकर कौन रहेंगे? तो हमारा आंसर हो जाएगा सुमित्रा महाजन। तो सुमित्रा महाजन जो थी ये सोलहवें नंबर की लोकसभा स्पीकर थी और सेवनटीन्थ जो कि करंट टाइम में है वो कौन है? तो वो है Om Birla. Madhubani painting is related to which state of India? Madhubani painting जो है ये इंडिया की कौन सी स्टेट से रिलेटेड है? तो हमारा आंसर हो जाएगा बिहार। बिहार जो स्टेट है वहां से रिलेटेड है Madhubani painting. Which gland releases human growth hormones? तो ह्यूमन ग्रोथ हार्मोन्स को कौन सी ग्लैंड रिलीज करती है? इस क्वेश्चन का आंसर हर एक व्यक्ति को पता होगा क्योंकि हम मल्टीपल टाइम्स इस क्वेश्चन को अपने चैनल पे डिस्कस कर चुके हैं। हमारा आंसर हो जाएगा पिट्यूटरी ग्लैंड। पिट्यूटरी ग्लैंड जो होती है हमारे ब्रेन में प्रेजेंट होती है और यही रेस्पॉन्सिबल होती है ह्यूमन ग्रोथ हार्मोन्स को रिलीज करने के लिए। Panchayati Raj was first introduced from which state in 1959? तो 1959 में पंचायती राज को पहली स्टेट में इंट्रोड्यूस किया गया था, तो वो कौन सी स्टेट रहेगी? तो हमारा आंसर हो जाएगा राजस्थान। राजस्थान जो स्टेट है उसमें सबसे पहले 1959 में इंट्रोड्यूस करा गया था पंचायती राज सिस्टम को। Rabindranath Tagore was awarded the Nobel Prize for which book in 1913? तो सबसे पहले भारतीय कौन है जिनको नोबेल प्राइज मिला है? तो वो रहेंगे रविंद्रनाथ टैगोर। कौन से साल में? 1913 में। आपको ईयर पता चल गया कि रविंद्रनाथ टैगोर को 1913 में मिल, मिला था नोबेल प्राइज। किसके लिए मिला था? तो लिटरेचर के लिए। लिटरेचर बुक के लिए मिला है, तो सिंपल सी बात है कि लिटरेचर में मिला होगा। तो अब ये जो मिला है अवार्ड जो मिला है नोबेल प्राइज, वो कौन सी बुक के लिए मिला है? हर किसी को पता है। हमारा आंसर हो जाएगा गीतांजलि। गीतांजलि जो बुक है रविंद्रनाथ टैगोर की, उसके लिए इनको 1913 में नोबेल प्राइज दिया गया था लिटरेचर की फील्ड में। During whose reign Hindu widow remarriage act was passed? तो हिंदू विडो रीमैरिज एक्ट को कब पास किया गया था, ये क्वेश्चन भी पूछा जाता है, तो 1856 में। अब ये जो पास किया गया था हिंदू विडो रीमैरिज एक्ट, ये किसके द्वारा किया गया था? तो हमारा आंसर हो जाएगा इनके द्वारा पास किया गया था हिंदू विडो रीमैरिज एक्ट को 1856 में।
Aruna Asaf Ali was associated with which of the following? Aruna Asaf Ali किस चीज से रिलेटेड है? तो हमारा आंसर हो जाएगा क्विट इंडिया मूवमेंट। तो 1942 में क्विट इंडिया मूवमेंट से रिलेटेड है Aruna Asaf Ali. After the Bardoli Satyagraha the title of Sardar to Vallabh Bhai Patel was given by. तो बरदोली जो सत्याग्रह था वो सरदार वल्लभ भाई पटेल के द्वारा लीड करा गया था, तो उसके बाद इनको सरदार का टाइटल मिल गया था। तो किसने दिया था सरदार का टाइटल? तो हमारा आंसर हो जाएगा महात्मा गांधी। महात्मा गांधी ने सरदार का टाइटल दिया था वल्लभ भाई पटेल को। Right to education is related to which article? तो आर्टिकल्स भी आपको जरूर ध्यान रखने हैं, आर्टिकल से रिलेटेड भी हर शिफ्ट में आपसे क्वेश्चन जरूर पूछा जाता है। तो राइट टू एजुकेशन जो है कौन से आर्टिकल में बताया गया है? तो हमारा आंसर हो जाएगा आर्टिकल 21 ए। आर्टिकल 21 ए जो होता है ये रिलेटेड होता है राइट टू एजुकेशन से। Ninth schedule was added to the Indian constitution by which amendment act? तो नाइन्थ शेड्यूल को और ऐड किया गया था इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में कौन से अमेंडमेंट एक्ट के थ्रू? तो हमारा आंसर हो जाएगा फर्स्ट अमेंडमेंट एक्ट ऑफ 1951। तो पहला ही अमेंडमेंट एक्ट जो लाया गया था 1951 में, उसके द्वारा सबसे पहले इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में नाइन्थ शेड्यूल को ऐड किया गया था। उससे पहले एट्थ शेड्यूल थे इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में। Railway comes under which list of the constitution? तो रेलवे कौन सी लिस्ट में आता है? तो हमारा आंसर हो जाएगा यूनियन लिस्ट। तो यूनियन जो होती है वही रेस्पॉन्सिबल होती है, वही सब कुछ देखती है रेलवे का। रेलवे बजट भी यूनियन के द्वारा ही रिलीज करा जाता है, तो यूनियन लिस्ट में आता है railways. Power of president to consult Supreme Court is related in. तो तो जो प्रेसिडेंट होते हैं उनके पास पावर होती है कि अगर वो किसी भी मुद्दे पर चर्चा करने जाते हैं तो वो सुप्रीम कोर्ट को कंसल्ट कर सकते हैं, उनसे वो चर्चा कर सकते हैं कि इस चीज़ पे आपकी राय जो है वो आप हमको बताएं। तो ये जो बताया गया है ये कौन से आर्टिकल में बताया गया है? तो हमारा आंसर हो जाएगा आर्टिकल 143। तो आर्टिकल 143 में बताया गया है कि प्रेसिडेंट के पास पावर होती है कि वो कंसल्ट कर सकते हैं सुप्रीम कोर्ट को। GST was implemented in India on. GST को इंप्लीमेंट किया गया था इंडिया में कब? तो हमारा आंसर हो जाएगा फर्स्ट जुलाई 2017। तो फर्स्ट जुलाई 2017 को लॉन्च किया गया था, इंप्लीमेंट किया गया था जीएसटी को भारत के अंदर। Who was the founder of the newspaper और मैगजीन बंगाल गजट? तो बंगाल गजट जो है एक न्यूज़पेपर रहेगा, इसको किसके द्वारा फाउंड किया गया? तो हमारा आंसर हो जाएगा James Augustus Hicky. James Augustus Hicky के द्वारा फाउंड किया गया था बंगाल गजट न्यूज़पेपर को। इंपॉर्टेंट इसलिए रहता है क्योंकि भारत का पहला न्यूज़पेपर ये कौन सा है? तो वो रहेगा Bengal Gazette.
Thomas Cup is associated with which sport? तो स्पोर्ट रिलेटेड जितने भी कप्स और ट्रॉफीज रहेंगे वो आप ध्यान रखें, सेपरेट वीडियो चैनल पे आपको मिल जाएगी। तो हमारा आंसर हो जाएगा बैडमिंटन। तो बैडमिंटन जो गेम होता है, स्पोर्ट होता है, उसकी फील्ड में दिया जाता है Thomas Cup. First Indian to make a speech in Hindi before the UN General Assembly is. तो यूएन जनरल असेंबली में पहले भारतीय कौन थे जिनके द्वारा हिंदी लैंग्वेज में स्पीच दी गई थी? तो हमारा आंसर हो जाएगा अटल बिहारी वाजपेयी। तो फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर हैं इंडिया के अटल बिहारी वाजपेयी, ये पहले भारतीय हैं जिनके द्वारा हिंदी में स्पीच दी गई थी यूनाइटेड नेशंस जनरल असेंबली में। Where is located Central Soil Salinity Research Institute in India? तो Central Soil Salinity Research Institute कहाँ पे लोकेटेड है? तो हमारा आंसर हो जाएगा हरियाणा। हरियाणा जो स्टेट है वहां पे लोकेटेड है Central Soil Salinity Research Institute. Pradhan Mantri Kaushal Vikas Yojana is a flagship scheme of which union ministry? तो कौन सी मिनिस्ट्री है जिसके द्वारा प्रधानमंत्री कौशल विकास योजना को लॉन्च किया गया है? तो हमारा आंसर हो जाएगा Ministry of Skill Development and Entrepreneurship. तो इनके द्वारा लॉन्च किया गया था प्रधानमंत्री कौशल विकास योजना को। Established in 1936, dash is India's first national park. तो भारत का पहला नेशनल पार्क कौन सा है आपको पता होगा, उत्तर, उत्तराखंड स्टेट में लोकेटेड है। इकलौती रिवर इसके अंदर से फ्लो करती है, कौन सी रिवर है? तो रामगंगा रिवर। तो उसका क्या नाम है? तो हमारा आंसर हो जाएगा Jim Corbett national park, Uttarakhand में लोकेटेड है। इंडिया का पहला नेशनल पार्क है। कब स्टैब्लिश हुआ था? 1936 में। Name the oldest political party of India. India की सबसे पुरानी पॉलिटिकल पार्टी कौन सी है? हमने स्टार्टिंग में ही आपको बता दिया, हमारा आंसर हो जाएगा इंडियन नेशनल कांग्रेस। 1885, 1885 में स्टैब्लिश किया गया था इंडियन नेशनल कांग्रेस को, ओल्डेस्ट पॉलिटिकल पार्टी है इंडिया की। Added to the UNESCO list of World Heritage Sites in 2014, the Great Himalayan National Park is located in which state of India? तो ग्रेट हिमालयन नेशनल पार्क जो है इसको 2014 में UNESCO list of world heritage site में शामिल कर लिया गया था। ये कौन सी स्टेट में लोकेटेड है? तो हमारा आंसर हो जाएगा हिमाचल प्रदेश। हिमाचल प्रदेश स्टेट में लोकेटेड है ग्रेट हिमालयन नेशनल पार्क। 2014 में यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट में शामिल किया गया था। ईयर भी आपको ध्यान रखना है, हो सकता है एग्जाम में पूछ लिया जाए। Who was the founder of the Chola empire? Chola empire किसके द्वारा फाउंड किया गया था? तो हमारा आंसर हो जाएगा विजयला चोला। विजयला चोला जो है इनके द्वारा स्थापना करी गई थी, फाउंड किया गया था चोला एम्पायर को। तो ये आपको ध्यान रखना है, जितने भी एम्पायर रहेंगे, डायनेस्टी रहेंगी, उनके फाउंडर कौन है और उनके लास्ट रूलर कौन है, ये दो क्वेश्चंस होते हैं जो कि एग्जाम में अक्सर पूछे जाते हैं। अब आप नीचे देख सकते हैं 600 प्लस क्वेश्चंस की CURRENT AFFAIR की हमारी एक ई बुक रहेगी जो कि सिर्फ आपको 29 रुपीज़ में प्रोवाइड कराई जा रही है। इस पे आपको 70% ऑफ दिया जा रहा है। इसमें जनवरी से लेके जून 2021 तक के सारे CURRENT AFFAIR के क्वेश्चन आपको मिल जाएंगे।
अगर आप इंटरेस्टेड हो तो आपको लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप डिस्क्रिप्शन में जाके इसको बाय कर सकते हैं। इसके साथ ही साथ हमारी एक प्लेलिस्ट रहेगी ऑल स्टैटिक gk टॉपिक के नाम से, उसमें 150 से ज़्यादा टॉपिक कवर करे गए हैं। हर एक टॉपिक डायनेस्टीज़ का टॉपिक है ये, तो डायनेस्टीज़ की भी आपको सेपरेट वीडियो मिल जाएगी चैनल पे। कोई भी टॉपिक हो, हर एक टॉपिक की आपको सेपरेट वीडियो चैनल पे मिल जाएगी। उसी प्लेलिस्ट में ऑल स्टैटिक gk टॉपिक के नाम से जो प्लेलिस्ट है आपको उसमें जाना है और सारे टॉपिक्स आपके कवर हो जाएंगे। 90% जो आपका सिलेबस है वो ऑलरेडी उस प्लेलिस्ट में आपका कवर हो जाएगा, तो आप उसको ज़रूर देख सकते हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। धन्यवाद दोस्तों।